भारत मताकी भारत मताकी भारत मताकी जय जवान जय किसान जय जवान जय किसान मन्पर विराजबान राजस्तान के राजपाग सिर्मान कल्यान सिंजी यहां की जनप्रिय मुख्यमंत्री बहन बसुंद्रा राजे जी केंद्रिय मंत्री परिशद में मेरे साथी करनल राजबेजन सी राठोड अरजुन राम मेगवाल सी आर चोधरी पीपी चोधरी गजेंद्र सी शेखावत राजस्तान के बीजेपी के अद्यक्ष और वर्षों तक जब मैं भारतिय जनता पार्टी का संगठन का कायरे करता था तो हमेशा सिर्मान मदनलाल सैनी जी के साथ दोरा होता था मेरा और एक संगठन की बारीकियों में काम करने वाले कायर करता आज भारतिय जनता पार्टी के प्रदेश के अद्यक्ष रुप में हमारा नेत्रुत्व कर रहे है विदान सभा के स्पीकर सिर्मान कैलास मेगभाल जी राजस्तान सरकार में मंत्री सिमान गुलाप्षन जी कटारिया जी और राजस्तान के कौने कौने से आये हुए सभी उत्साही मेरे प्यारे भाई और बहनों राजस्तान अपनी परंपरा के अनुरूप अपनी संस्कृति के अनुरूप किस प्रकार स्वागत सम्मान करता है कैसे सत्कार और अपनापन देता है इसकी साब साब जलक मैं आज अनुभव कर रहा हूँ राजस्तान की जमिन की क्या सच्चाई है जन का क्या मत है ये इस विशाल मैदान में हर किसी को दिखाई देता है राजस्तान निरंतर ऐसे ही हम सब पर अपना स्ने बर्शाता रहा है आपके इस आशिरवात के लिए मैं रदय से आभारी हूँ और इस वीरों की धर्ती को नमन करता हूँ साथियों राजस्तान में शक्ति और भक्ति का संगम है महरा प्रताप के साहस महराजा सुरेजमल के शौरिया भामाशा के समर्पन पन्ना धाई के त्याग मिरा भाई की भक्ति हाडी रानी के बलिदान अमरुता देवी के आत्मोर्सर की कद्ब गाता है यहां के जन जीवन का हिस्सा है गगन चुम्बी किले सुनारे धोरे रंग भी रंगी पगडिया मिठी बोली सुरिले गीत और मर्यादीत रीद यही तो राजस्थान की पहचान है प्रकृती की चुनावती पूर्ण परिसित्यों से लोहा लेते हुए अन्न उत्पादर हो या फिर राष्ट रक्षा की चुनावती राजस्थान सभियों से इस देश को प्रेरणा देता रहा है भाई और बहनों बिते चार वर्षों से राजस्थान दो गुनी शक्ति के साथ विकास के पत पर आगे बढ़ रहा है केंद्र और राजस्थान की सरकारे मिलकर के आप सभी के जीवन सरको उपर उठाने के लिए निरंतर प्रयास कर रही है 21 सो करोड से अधीक इसकी तेरा योजनाओं का सलान्यास करने का आउसर मिला उदैपूर, अजबेर, कोटा, दोलपूर, नागोर, अलवर, जोधपूर, जालावार, चित्तोरगड, किशनगड, सुजानगड, विकानेर, भिलवाडा, माउंटाबू, बंदी और व्यावर इन से जुड़े, इन प्रोजेक्ट पर काम शुरू हुआ है ये सारे प्रोजेक्ट, राजस्तान के शहरों और कस्पों में, बहतर और स्मार्ट सुविधाओं के निर्मान ते जुड़े है प्राफिक जाम से मुक्ति का समाधान हो, या फिर सीवेट की बहतर व्यवस्ता हो ये सारे प्रोजेक्ट, इन सभी शहरों में, जीवन को सुगम बनाने वाले है साथियों चार वर्ष पहले की स्थिती, आप भूले नहीं होंगे और मैं राजस्तान के लोगों से आगरह करूँगा कि चार साल पहले की क्यों से स्थितियां थी किन परिस्थितियों में वसुंद राजी को कारोबार समालना पड़ा पिछली सरकार राजस्तान में कैसे हाल छोड़के गई थी उन बातों को कभी भूलना माच तब जाकर ये पता चलेगा कि आज काम कैसे हो रहा किस प्रकार राजस्तान में स्रिम नेताओं के नाम पर पत्थर जनने की होड़ मची हुई थी बाड़ मेर में अब जो रिफाइंद्री बन रही है उसके साथ क्या क्या हुआ था ये राजस्तान का बच्चा बच्चा जानता है आज इस रिफाइंद्री पर टेज गती से काम चल रहा है ये इस सरकार का काम करने का तरीका है जिसमें न चीजें अटकती हैं न लटकती हैं न भटकती हैं चाहिए केंद्र की सरकार हो या राज्य की बारतिय जनता पार्टी की सरकार हमारा एक मात्र एजंडा रहा है और वो है विकास विकास और विकास देश के प्रतेक व्यक्ति के जीवन को अधिक से अधिक सरल, स्वस्त, सुरक्षित और सूगम बनाने का काम एक के बाद योजनाओं के द्वारा हम करते चले जा रहे हैं सरकार की योजनाओं का कितना लाप आप सभी तक पहुचा है ये जानने और समझने का और उसमें सुधार की अगर कोशिक भी लगातार जारी है ये हमारा प्रयास है कुछ समय पहले आप पैसे ही कुछ लाबार्तियों ने अपने जीवन में आये बडलाओं के बारे में बताया है यहां न सिर्फ पेंद्री योजनाओं बलकि राज्य सरकार की योजनाओं से जुड़े लाबार्ति भी अपनी बात बता रही थे राजस्री योजना के तहट जिन मेखधावी बेटियों को स्कूटी मिली है पालनहार योजना के तहट जिन बच्चों को लाब हुआ है जिन बुजूरों को तीर्फ योजना का लाब मिला है इन सब की आँखों में जो चमक दिखी जो विश्वाद दिखा उसे कोई व्यक्ति भूल नहीं सकता है और मैं वसुंद्राजी को इस कलपना के लिए बढ़ाई देता हूँ ये ठीक है एक वर्ग है जिन को भारतिय जनतापाटी का नाम सुनते ही उनकी नीन खराब हो जाती है मोदी का या वसुंद्राजी का नाम सुनते ही उनको बुखार चड़ जाता है उनको ऐसी कारकमों से नफरत होती है लेकिन इसका सबसे बढ़ाब ये है कि जब लाभारतियों के मुँँ से राजस्तान का सामान्य नागरी जानता है तो उसको भी पता चलता है कहां ये योजना है और मैं भी जाकर के इसका लाब ले सकता हूँ या ले सकती एक प्रकार से योजनाएं उसके कारण सिर्फ कागज पर अटक नहीं जाती है वो जन जन तक पहुँचती है इसके कारण सरकारी मशिनरी पर एक दमाव पैदा होता है जनता जनार्दन का दमाव पैदा होता है लोग में जागरुकताती है और उसके कारण किसी छेतर में एकाद अपसर अगर धीडा लिला काम करता होगा तो उसको भी अब दोड़ना पड़ता है और इसलिए इस कारेकम के द्वारा सरकार का प्रचार जितना है उससे ज़्यादा लाभार्थियों में जागरुकता का बहुत बड़ा काम हुआ और मैं चाहूंगा कि लाभार्थी बार बार सब जगापे बताएं ताकि और जो छुट गए हैं वो लाभ लेने के लिए आगे आएं साथियों बीते चार वर्चों में जो भी कारकम बने हैं उनके केंदर में हमारा गरीब, सोसीद, पीडीद, वन्चीद, दलीद, आधिवासी, हमारा किसान, हमारी माताय बहने बेश के केंदर मिंदु में हैं सरकार, 2022 तक जब आजहादी के 75 साल होंगे, किसान की आए, दो गुना करने के लक्ष के साथ काम कर रही है और इसी धर्ती के संतान, मेरे साथी गजेंदर सी सिखावत, किर्शी विभाग को आगे बढ़ाने के लिए काम कर रहे हैं मुझे आज है, तीन साल पहले, जब सोईल हेल्थ कार्ड, स्कीम को शुरू करने का आउसर आया तो इसका शुभारम, राजस्तान के सुरतगर से ही हुआ था तब सरकार ने लक्ष रखा था, इस समय तक, 14 करोड सोईल हेल्थ कार्ड बांटने का इरादा था और मुझे खुशी है, कि ये वादा हमने पूरा किया और अब तक देश में 14 करोड 50 लाग से जादा सोईल हेल्थ कार्ड किसानों को दिये जा चुके राजस्तान में भी करीब करीब 90 लाग किसानों को ये कार्ड मिले हैं इन कार्डों की वज़े से वैज्ञानिक तरीके से खेती और आसान हुई है और इसका सीधा आसर उत्पादन पर पड़ा है आपने देखा होगा अनेक वर्षों के बाद देश में बंपर क्रॉप हुआ है साथियों ये भी सुखत सहियोग है कि जब सरकार ने फैसलों के न्यूनतम समर्तन मुल्य को लागत का डेड़ गुन्ना करने का अपना वादा पूरा किया है तो भी सबसे पहले मुझे सारवजनिक कारकम राजस्थान में करने का आउसर मिला है इस बार जो बाजरा जवार या दाल आप उगाएंगे उसके लिए आपको लागत का डेड़ गुना मुल्य मिलेगा सात्यों में विशेश कर राजस्थान के किसानों को विस्तार से इस बारे में बताना चाहता हूँ एक क्विंटल बाजरा की अनुमानित लागत करीब नव सो नब्बे रुपे होती है कितनी? कितनी? 990 रुपे कितनी? अब शरकार ने MSP बढ़ा कर एक हजार नव सो पचांस रुपे कर दिया कितना? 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 पहले 990 लागत और अब एक हजार नव सो पचांस रुपे मिलेगा याने करीब करीब लागत का दो गुना इसी तरह जवार का लागत मुल्य करीब 1620 रुपे है जिसके लिए MSP अब 2430 रुपे का दिया गया है मक्के की भी लागत प्रति क्विंटल करीब 1130 रुपे आखी जाती है इसके लिए भी MSP अब 1700 रुपे कर दिया गया है मुंग का लागत मुल्य भी 4650 रुपे आखा जाता है जिसके लिए MSP को बढ़ा कर करीब करीब 7000 रुपे कर दिया गया है इसके अलावा चाहे तूरदाल हो उडद हो स्वयाबीन हो दान हो सभी में सरकार ने लागत का डेड़ गुना मुल्य सुनिश्चित किया है इतना ही नहीं केंद्र सरकार राज्य सरकारों से लगातार सम्वात कर ये भी सुनिश्चित कर रही है कि फसलों की खरीदारी के लिए प्रभावी प्रबंद किये जाएं यहाँ वसुंद्राजी की सरकार ये सुनिश्चित कर रही है कि किसान के पसिने की एक-एक मुन्द का सम्मान हो मुझे बताया गया है इस बार लगबग साड़े 11,000 करोड रीकेपी की उपच सरकार खरीद कर चुकी है साथ्यों सरकार बीच से लेकर माजार तक की पूरी विवस्ता पर काम कर रही है किसानों के लिए भी योजना इन चार वर्षों के दोरान बनी है वसंद्राजी की सरकार उनको भी पूरी ख्षमता से लागू करने में जुटी है प्रदान मत्री फसल विवा योजना के तहट अब तक यहां किसान भाईयों को डाई हजार करोड से अधिक का क्लेम दिया जा चुका है साथियों गरीबी से लड़ने के लिए जो पहले के तौर तरीके थे उनसे हटकर भारतिये जनता पार्टी की सरकारों ने गरीब के ससक्ति करन और विकास में उसकी भागिदारी का रास्ता अपनाया है इसके स्पस्ट परणाम देखने लगे है दुनिया की एक नामी संस्ता की इलहाली में एक रिपोर्ट आई है इसमें कहा गया है कि भारत में बीते दो वर्षों में लगबग पांच करोड गरीब के कुछ चक्र से बहार निकल गए है पांच करोड लोग गरीबी से मुक्त हुए है साथियों गरीबी से मुक्ति के मार्क पर जो देश अग्रेसर हुआ है उसका कारण है साफ नियत सही विकास आप सभी देश के सवा सो करोड लोगों का सहयोग इस सरकार को मिल रहा है आपके सहयोग का ही ये प्रणाब है कि स्वच्छ भारत मिशन के तहट राजस्थान में लगवग असी लाग सो चालयों का निर्मान किया गया है इस दोरान देश में जो लगवग 32 करोड गरीबों के बैंक खाते खुले हैं उनमें से 5 करोड चदीक जनदन खाते राजस्थान में खुले हैं प्रदान मंत्री आवास योजना के तहट और पहले की योजनाओं को पूरा करके राजस्थान के 6 लाग से अधिक गरीबों को गर देने का काम भी किया गया सिर्फ एक रुपिया महिना और 90 पैसे प्रतिजिन के प्रिमियम पर राजस्थान के भी 70 लाख लोगों को सुरक्षा बीमा योजना का कवच मिला है साथियों मुद्रा योजना के तहट राजस्थान के 44 लाख से अधिक उद्दमियों को स्वरोजगार के लिए बीना गारंटी कर्ज दिया गया है इसके अलावा सिर्फ साल भर में राजस्थान के लगभग तीन लाख लोगों को सौबागी योजना के तहट मुपत में विजली कनेक्शन दिया जा चुका है राजस्थान में साड़े 33 लाख से अधिक गरी माता और बेहनों को उजवला योजना के तहट मुपत गैस कनेक्शन दिये गए हैं उजवला योजना ने महलाओं के जीवन को बदलने का काम किया है भाई और बेहनों हाली में इस योजना की लाभार्ती माता बेहनों के साथ सम्वात के धर्मियान मुझे एक और बात का पता चला एक बेहन ने बताया कि उजवला योजना की बज़े से दुएं से मुक्ति तो मिली हुई लेकिन साथ में पानी की भी बचद हुई पानी की बचत इसलिए हो रही हैं क्योंकि अब गैज पर खाना बनाने की विज़व से बरतनों में कालिख नहीं लगती ऐसे में राजस्तान की माताओं को तो ये दोरा फाइदा देने वाली स्कीम है साथियों मुझे ऐसाथ है कि राजस्तान के लोगों के समय का एक बड़ा हिस्सा पानी की आवस्चताओं को पूरा करने में चला जाता है वसंद्राजी की सरकार ने इस दिशा में भी सरानिय प्रयास किये हैं मुझे बताया गया है कि मुख्य मंत्री जलस सवाव लंबन अभियान जैसी योजनाओं के माद्यम से गाव और शहर में मिलाकर चार हजार करोड से अधिक के प्रोजेक पूरे कर दिये गए हैं साड़े बारा हजार से अधिक गावों तक पीने के पानी की सुभीदा पहुचाई गई हैं भाई और बहनों आपकी लोगपुरिय मुख्य मंत्री जी ने मुझे बताया है कि राजस्तान सरकार और भारतिय जंता पार्टी के विदाय को द्वारा एक मांग केंद्र सरकार के सामने रखी गई है पारवती, काली सिंग, चंबल, लिंक परियोजना को राश्ट्रिय प्रोजेक के तौर पर गोशित करें मुझे जानकारी दी गई है कि इसकी विश्ट्रूत प्रोजेक रिपोर्ट जल संसाल दन मंत्राले को बेजी गई है और परियोजना की तक्निकी जाच का काम चल रहा है इस परियोजना से राजस्तान की दो लाग हेक्टर से जादा जमीन को सिंचाई की सुविदा मिलेगी इतना ही नहीं इस परियोजना से जाइपूर, अलवर, बरतपूर, समाई माधापूर, जालावर, कोटा, बुंदी ऐसे तेरा जिलों में रहले वाली राजस्तान की 40 प्रतिशद आबादी को पीने का पानी उपलब्द होगा बाई और बेहनों, मैं आपको यह आस्वासन देना चाहूंगा कि केंद्र सरकार इस मांग के प्रतिश सकारात्मग रूख रखेगी राजस्तान का विकास हो, यहां के किसान को पानी आसारी से मिले लोगों को पीने के पानी मिले, इसके लिए पूरी समधन सिल्टा के साथ फैसला लिया जाएगा साथियों, गरीब को ससक्त करने के लिए सरकार, स्वास्त, पोशन, सिक्षन के खेत्र पर और जादा फोकस कर रही है पिछली बार जब मैं जुन जुनु आया था, तो रास्तिय पोशन मिशन जैसी महत्वकांची योजना का एलान किया था अब ये कारकम प्रभावी तरीके से देश बर में चल रहा है इसके अलावा महलाओं और सिश्वों के इतिका करण और विशेश सग्यों की निगरानी में डिलेवरी को जो प्रोशान दिया गया है उससे माता मृत्युदर में भी बड़ी गिरावट आई है मैं राजस्तान की मातों बहनों को और राजस्तान की सरकार को विशेश तोर पर बढ़ाई देता हूँ कि इस दिशा में आप जो प्रयास कर रहे हैं उसका परणाम आज जमीन पर दिखने लगा है निश्ची तोर पर बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभियान को राजस्तान बहुत उचे स्तर पर ले जा रहा है बिमारी को लेकर गरीब की चिंता को समझते हुए आईश्मान भारत का एक बड़ा संकल भी लिया गया है इसके तहट गंबीर बिमारी की स्थिती में करीब करीब पचास करोड आबादी को सालाना पांच लाग तक मुप्त इलाज सुनिश्चित किया जाएगा इस योजना पर तेजी से काम चल रहा है और बहुत जल्द इसकी शुरुवात होगी बाई और बहनों बारतिय जंता पार्टी की सरकारों की हर योजना का लक्ष देश का संतुलित विकास और हर व्यक्ति को सम्मान सुरक्षा और स्वाबिमान का जीवन देना है इस वक्त डेश्ट में अभूत पुर्वजना अंदोलन चल रहा है इसका नाम है राश्ट्रिय ग्राम स्वराज अभियान गाउं में विकास के अलग-अलग पैमानों को द्यान में रखते हुए नई उर्जा के साथ काम किया जा रहा है गाउं में सभी के पास बैंक खाते हो, गैस कनेक्शन हो, गर में बिजली कनेक्शन हो, सभी का टिका करन हुआ हो, सभी को सुरक्षा कवच मिला हो, हर गर में LED बल हो, ये सुनिस्चित किया जा रहा है इस अभ्यान के तहट, इस साल 15 अगस तक, राजस्तान के भी देड़ हजार गाउं को इन योजनाओं का संपुर्ण लाब दिया जाएगा साथियों सबका साथ, सबका विकास के मंत्र पर चलते हुए, देश के हर हिस्से को, चाए गाह हो या शहर, सभी जगह विकास की रोशनी पहुचाने का प्रयाथ, तेज गती से चल रहा है देश के सो बड़े शहरों में तेज गती से स्मार्ट मवस्ताई विक्सित की जा रही है, इन सो शहरों में हमारे जैपूर, युदैपूर, कोटा और अजमेर भी शामिल है इन शहरों की सड़कों को गलियां हो, ट्राफिक, बिजली, पानी और सिवर से लेकर के प्रसाशन से जुड़े तमाम पहलूओं को स्मार्ट बनाने का के लिए केंद्र सरकार ने साथ हजार करोड रुपे से अधिक कि मंजुरी दे दी है राजस्तान सरकार इन परियोजनाओं पर तेजी से काम कर रही है साथियों, आज जो काम हो रहे हैं, वो पहले भी हो सकते थे लेकिन पहले किस जो सरकारे रही, तो उन्होंने किस नियत से काम किया, उससे आप बली बाती परीचित है इसी नियत का प्रणाब है कॉंग्रेस को आजकल कुछ लोग बेल गाडी बोलने लगे हैं बेल गाडी नहीं बेल गाडी बेल गाडी नहीं बेल गाडी आजकल बेल पर्यानी की जमानत पर है लेकिन आपने जिस बरोसे के साथ कॉंग्रेस की संस्क्रितों को नकारा और भाजपा को जनल देश दिया उस बरेशों को दिनों दिन मजबूत करने का काम भारतिय जनता पार्टी की सरकार कर रही है हम नुई इंडिया के संकल्प को लेकर आगे बढ़ रहे हैं 2022 में देश की आजादी के 75 वर्ष पूरे होने वाले है लेकिन उससे पहले अगले वर्ष मार्च में ही राजस्तान के घटन को 70 वर्ष होने वाले हैं नुई इंडिया का निर्वान नए राजस्तान के बगएर संबव नहीं है ऐसे में यहां के मेरे भाई और बैनों के लिए भी राजस्तान निर्माण का ये सुनहरा अवसर है साध्यों ये वर्ष देश के लिए सर्वोच्च बलिदान देने वाले परमवीर चक्र विजेतां सहीत पिरुसी सिखावत का भी जन्मशती वर्ष भी है कुछी दिन बाद उनके बलिदान के 70 वर्ष भी पूरे होने वाले हैं इस महान बलिदानी को मेरा शत शत नमन है हमारा राष ऐसे ही अनेक बलिदानियों की भीरता शोर्य और राष प्रष प्रवत्ति के दम पर आज दुनिया के सामने सीर उठा कर खड़ा हुआ है लेकिन दुर्भागे से हमारे राजनिती विरोधी यहां भी बाज नहीं आये सरकार तक तो ठीक उन्होंने सेना को भी उनकी समता पर भी सवाल उठाने का पाप किया है यह पहले कभी नहीं हुआ राजस्तान के लोग देश के लोग ऐसी राजनिती करने वालों को कभी माप नहीं करेंगे साध्यों जिनको परिवार की बहुशवाद की राजनिती करनी है वो करें लेकिन देश की रक्षा और स्वामिमान को सिखर पर ले जाने का हमारा निश्चय अटूठ है और हमारी नितिया साफ है यही कारण है कि जो वन रेंग वन पेंशन का मुद्दा सालों से अटका हुआ था इस सरकार ने उसका भी समाधान किया गया भाई और बहनों देश आज एक एहम मोर पर खड़ा है एक नई दिशागी तरह हम चल पड़े हैं कई मुस्किल लक्ष हासिल किये जा चुके हैं और कई अभी तैक करने के इरादे से आगे बढ़ रहे हैं मुझे पुरा विश्वात है कि आप सभी की सक्रिय भागिदारी से अपने हर संकल्प को सिद्ध करने से सरकार को सफलता मिलेगी आज जिन योजनाओं पर काम चुरूआ है उसके लिए मैं राजिस्तान के लोगों को एक बार फिर बढ़ाई देते हुए मैं अपनी बात समाप्त करता हूँ मेरे साथ आप सब बोलिये भारत माता की भारत माता की बहुत बहुत धन्यवाद कोटी कोटी वंगन अभिवादन आभार मानिनी प्रधान मंत्री जी आपका चलिए राजिस्थान वासियो चलिए भारत वासियो राष्ट निर्मान के इस महा प्रयान में हम सब चल पड़े मानिनी प्रधान मंत्री जी के साथ